दोस्तो इस्तिहास में हुआ तो बहुत कुछ है लेकिन कुछ ऐसे हिस्ट्री फैक्ट्स भी हैं जिनकी किसी को भी कानो कान खबर नहीं हुई है और आज हम हिस्ट्री से जूरे कुछ ऐसे रोचकत के बारे में बताने जा रहे हैं जो किसी बुजूर्ब को भी नहीं मालूम होगा तो दोस्तों मैं हो फायाना सीथ और आप देख रहे हैं टैलेंट सी तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों एक समय ऐसा था जब बंगलादेश अपने भारत से पांच के सिक्के मांगाया करते थे और आप सोचेंगे कि पांच के सिक्के क्यों मांगाता था बंगलादेश में तो भारत के पांच के सिक्के बंगलादेश में नहीं चलेंगे तो दोस्तों मैं बतादू बंगलादेश भारत से पांच के सिक्के इसले मांगाता था क्योंकि वो उससे ब्लेड बनाता था और बंगलादेश से पांच के सिक्के मांगा था ब्लेड बनाने के लिए और एक पांच के सिक्के से वो छे ब्लेड बनाता था बंगलादेश तो एक ब्लेड का दाम वो दो रुपया रखता था तो दोस्तो इस हिसाब से उसको बहुत फ पड़ेगा, हमको कुछ फैदा होता नहीं है, इधर से पांच के सिक्के जाते हैं, उदर ब्लेड बनता है, एक पांच के सिक्के से छे ब्लेड बनता है, और एक ब्लेड का दम दो रुपया रखता है, इससे उसको बहुत मुनाफ़ा होता है, बहुत फैदा होता है, तो हमारे 12 पर करना इतनी अच्छी दिमाग लगाई पांच के सिखे का धातुई चेंज कर दिया वाँ एक बात और बतादू दोस्तो रोम के ताना साह जूलियस सिजर ने 45 इसा पुर्व में जब जूलियस केलेंडर की इस्थापना की थी उस समय विस में में पहली बार एक जनवरी को नए साल के उस्थाप मना जाती है और तब से लेके आज तक हम नए साल के उस्थाप मनाता है दोस्तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, सेर करें और जो हमारा नए मामान है प्लीज उस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी अच्छे चीप दिल की बातों का हमारे नीचे कॉमेंट से सर में भेजें